का प्रतिमा लगना बहुत ज़रूरी है क्योंकि आने वाला भविष्य में हमारे जो जितने बच्चे हैं उन्हें पता नहीं लगता पाता है कि ये कौन है।
पूरे वैशाली लोकसभा में कि शोषित पीड़ित जनता की लड़ाई लड़ने का काम अगर कोई करेगा तो जितने बहुजन समाज में जन्मे संत गुरु महापुरुष हैं, एक न एक दिन जनता जो भटकी हुई है वह निश्चित रूप से अपने पूर्वज के इतिहास को जानेगा। shambhu सिंह को लोकसभा में जिता करके, भारी मतों से जिता करके अपने अरमानों का भारत बनाने का काम करेंगे।
मैं वैशाली से चुनाव लड़ रहा हूं, लेकिन मेरी रिपोर्टिंग लगातार जारी है और मैं इसलिए आया हूं कि हम लोग जो पिछले दस साल से दिल्ली में बैठकर काम कर रहे हैं, ज़मीन पर उसका कितना असर है, कितना बदलाव पहुंचा है। फूले, पेरियार, अंबेडकर, संत शिरोमणि रविदास महाराज, जिनको कबीर साहब ने संतों का संत कहा है, वो गांव तक कितना पहुंचे। टंग गई, संविधान टंग गया, फूले, पेरियार, अंबेडकर, संत शिरोमणि रविदास महाराज, कबीर, तथागत बुद्ध की तस्वीरें टंग गई, उस दिन इस देश की गरीबी दूर हो जाएगी, ये देश फिर से भारत सोने की चिड़िया हो जाएगा, ये देश फिर से अखंड भारत, सम्राट अशोक का भारत हो जाएगा और हर नागरिक का गरीबी अशिक्षा दूर हो जाएगी। मैं वैशाली ज़िले में हूँ, अपने बहुजन समाज का ये परिवार है। और ये देखिए, हटिए, ये देखिए बाबा साहेब हैं, संत शिरोमणि रविदास महाराज हैं, तथागत बुद्ध हैं।
खोल दे रहे
ये शानदार काम है और मैं उन लोगों से भी मिलवाऊंगा। क्या नाम हुआ आपका?
चंदन कुमार।
चंदन, क्या करते हैं?
अभी तो कुछ नहीं, जॉब नहीं कर रहे, पढ़ाई कर रहे हैं।
कहाँ तक पढ़ाई की है?
इंटर फाइनल है।
नौकरी मिली है ना?
नहीं।
नौकरी केकरा वजह से ना मिली है?
वही बीजेपी के।
तो बदले के है तो ई कहिया बनल?
बदलना है।
ई आप बनवाए हैं? क्या नाम का क्या नाम हुआ?
वीरेंद्र राम।
तो ई कब बनवाए आप?
एक साल हो गया।
एक साल?
हाँ।
तो ई तो बड़ा विरोध होलो है।
हाँ।
हैं?
हाँ, कुछ लोग कह रहे नहीं बनेगा।
कौन लोग कहते रहथिन ना बनते?
यहीं के लोग।
हम्म।
हाँ।
तो आपको कब पता चला कि देखिए वीरेंद्र भाई जो हैं वो बहुत मेहनत कश हैं, बहुत मेहनत किए, रोजी रोजगार चलाएं, भोपाल में नौकरी काम करते हैं, अपना छोटा मोटा काम है। और गांव में कैसे कैसे धीरे धीरे बहुजन जग रहा है। मैं बार बार क्या कह रहा हूँ, इक्कीसवीं सदी बाबा साहेब की सदी होगी। जैसे बहुजन समाज के लोग पढ़ते लिखते जाएंगे वैसे वैसे उनकी गरीबी या शिक्षा दूर होते जाएगी। एक दिन मुझे पूरा भरोसा है, संविधान की चक्की महीन पीसती है, लेकिन पीसेगी ज़रूर। दो हज़ार साल की गुलामी है, पचहत्तर साल आज़ादी मिला है, संविधान लागू हुआ है। आज भी सिस्टम में मनुवादी जातिवादी लोग बैठे हैं जो संविधान को लागू नहीं होने दे। लेकिन जिस दिन गांव-गांव में बाबा साहेब की तस्वीर टंग गई, भारत की जिनसे पहचान है तथागत बुद्ध, उनकी तस्वीर टंग गई, और संतों के संत जिन्होंने कहा था बेगमपुर बसो, संत रविदास जी की तस्वीरें टंग गई, उस दिन इस देश से गरीबी, भ्रष्टाचार, अशिक्षा, चोरी, बेईमानी खत्म हो जाएगी और भारत फिर से सोने की चिड़िया, सम्राट अशोक का अखंड भारत और गौतम बुद्ध जिससे भारत की पहचान है वो बन जाएगा। और सोचिए कितना पढ़ल लिखल है तो
आठवीं क्लास।
तो ई कहिया दिमाग में अलो जे संत शिरोमणि रविदास महाराज के मूर्ति लगावे के है?
ये तो दो चार पाँच साल से हो गई हमारे यहाँ हाँ करे के है ये चीज़।
हम्म करना है।
हाँ।
तो अपना मेहनत के पैसा पेट काट के ही कहला।
हाँ अपना मेहनत के पैसा काट के किए काम।
आपका क्या नाम है दोस्त?
संजय कुमार।
आप क्या करते हो?
अभी पढ़ाई कर रहे हैं।
हाँ।
जी।
तो ये इसमें आ, आपका आइडिया था ये?
जी, पूरा पूरा मेरा आइडिया था और मेरा चाचा का आइडिया था कि मतलब अपने समाज के प्रति जो लोग पैदा हुए हैं हमारे समाज में, इतने बड़े महान पुरुष पैदा हुए हैं, उनका प्रतिमा लगना ज़रूरी है।
एकदम घबराना, एकदम आराम से, आराम से।
उन, उनका प्रतिमा लगना बहुत ज़रूरी है।
हम मनुवादी मीडिया ना होते।
नहीं, उनका प्रतिमा लगना बहुत ज़रूरी है क्योंकि आने वाला भविष्य में हमारे जो जितने बच्चे हैं उन्हें पता नहीं लगता पता है कि ये कौन है, इसलिए मैंने लगवाया।
राजेंद्र प्रसाद सिंह कहते हैं कि हम लोग को अपनी तारीफ भी खुद करनी चाहिए। हमारे पास न टीवी है, न अखबार है, न लेखक है, न कलाकार है, हमारी तारीफ कौन करेगा? तो हमें अपनी तारीफ भी खुद ही करनी चाहिए। तो हमरा बारे में कहिया से जनै छू?
करीब पाँच साल से जानते हैं आपको।
हाँ, National Dastak तो वोट दिलवेबा पक्का पक्का ठोक चलो।
जी जी जी, पक्का। जी पक्का, ठोक के।
ताली बजाइए, ताली।
आ, सर सर कैसे देख रहे हैं इस बदलाव को?
इस बदलाव को मैं देख रहा हूं कि जैसे जैसे या खास करके सोशल मीडिया ही असली मीडिया है, तो निश्चित रूप से यह देन जैसे तक सोशल मीडिया का देन जैसे तक कि मान्यवर जैसे तक कि हमारे साथी के, अ, के National Dastak के मुख्य मुख्य संपादक हमारे shambhu सिंह का देन है। उन्होंने पूरी तरह से मीडिया में सतत की ढंग से छाने का काम किया कि मानवर साहब ने कहा था कि प्रिंट मीडिया, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया किसी भी हालत में हमारे माफिया वह जैसे तो हमसे उससे से कोई सहयोग नहीं लेंगे।
मनी मीडिया माफिया
लेकिन आज के डेट में मानवर साहब के जैसे सपनों का भारत बनाने के लिए हमारे shambhu सिंह जैसे थे, जैसे पत्रकार जो पूरी तरह से आर एन कॉलेज में शायद पढ़ते थे।
जी, वहीं से ग्रेजुएशन किया हूँ।
आर एन कॉलेज, मैं भी आर एन मैं भी आर एन कॉलेज में पढ़ता था। मैं परसा परसा विधानसभा क्षेत्र का रहने वाला हूँ। वहाँ वहीं से पढ़ करके हेडमास्टर बने, टीचर्स यूनियन के वाइस प्रेसिडेंट बने और अथी में बामसेफ के स्टेट कोऑर्डिनेटर बने और आज बहुजन समाज पार्टी के प्रदेश के प्रदेश के महासचिव हैं राजेश्वर दास। निश्चित रूप से मैं जैसे तक कि आपके मीडिया को, सोशल मीडिया को मैं समझ रहा हूँ कि पहले जैसा अशोक अशोक दास जैसे तक के हुआ करते थे, लेकिन अशोक दास से कई गुना आपने सब बच्चों को पैदा किया मीडिया में।
नहीं, वो भी हमारे सीनियर है, अच्छा काम कर रहे हैं, सब बहुजन अच्छा काम कर रहे हैं।
तो आप जैसे तक भले तो आपने इसे पूरी तरह से ज़मीन में सोशल पूरी तरह से ऐसी से ज़मीन से जुड़ करके ग्रास रूट में रह करके लोगों को सिखाने का काम किया। और आज जैसे तक कि आपने यहाँ पर छोटी सी मीटिंग करके आपने जैसे तो पूरी तरह से ग्रास रूट में रह कर कर नहीं रहते, तब छोटी छोटी बात बताने का काम पूरे महिलाओं को, पुरुषों को, अनपढ़ को, कम पढ़े लिखे साक्षर महिला को आपने दिल जीतने का काम किया।
मैं फिर नहीं, आपका बेटा को अंग्रेजी भी आता है।
यह निश्चित रूप से निश्चित रूप से आपने ऐसे तक यह बहुत बड़ा जैसे तक कि दुर्गामी काम करने का काम किया है। और यह बता दिया जैसे पूरे वैशाली लोकसभा में कि शोषित पीड़ित जनता की लड़ाई लड़ने का काम अगर कोई करेगा तो जितने बहुजन समाज में जन्मे संत गुरु महापुरुष हैं, जिन्होंने समतामूलक समाज की स्थापना करने वाले थे, उनके विचारों को आत्मसात करके ईमानदारी से नियत के साथ अगर उसको स्वीकार करके जनता के बीच रखने का काम करेंगे, एक न एक दिन जनता जो भटकी हुई है वह निश्चित रूप से अपने पूर्वज के इतिहास को जानेगा। और खास करके वैशाली में लोकसभा के चुनाव में जाबाज सिपाही के रूप में और जैसे तक बहुत साधारण देखने वाले हमारे जैसे तक कि shambhu सिंह को लोकसभा में जिता करके, भारी मतों से जिता करके अपने अरमानों का भारत बनाने का काम करेंगे। इन्हीं चंद शब्दों के साथ अपनी बात को समाप्त करता हूँ।
तो पत्रकारिता खत्म नहीं होगी दोस्तों, पत्रकारिता करता रहूँगा। लोकतंत्र, राजनीति, न्यायपालिका, विधायिका, कार्यपालिका और पत्रकारिता, ये चार पिलर हैं। गोल्डन भाई भी हमारे साथ हैं, लगातार घूम रहे हैं, आप सब इनके बड़े फैन हैं। गोल्डन भाई, आप लोग अभियान चलाइए और घर घर में बाबा साहेब की तस्वीर टंगवाइए।
सर हम तो उस समय सुनते थे कि ये चप्पा चप्पा गूंज उठेगा जय भीम के नारे से। आज गांव गांव घर घर सुनने को देखने को मिल रहा है। साथ ही हम तो कांशीराम साहब को नहीं देखे हैं, लेकिन आज हम हमको ही नहीं, हमारे जितने भी युवा साथी हैं सबको फील हो रहा है कि मान्यवर कांशीराम साहब हम लोग के साथ है और हम लोग के बीच में।
हाँ। अरे नहीं नहीं, उनका पैर का धूल के बराबर। सुनिए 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 सुनिए, राजनीति के रसायन शास्त्री आज मान्यवर साहब के फॉर्मूले पर पूरे देश की राजनीति चल रही है।
सर हम
हम तो धूल के बराबर भी नहीं है। हमने हम्म, मैं फिर कह रहा हूँ, इक्कीसवीं सदी बाबा साहेब की सदी होगी।
लेकिन हम लोग का फील हो रहा है ना।
निराश मत होइए, हताश मत होइए,
बाबा साहेब अमर रहे, मानवर कांशी राम साहब अमर रहे, बिहार ले जगदेव प्रसाद अमर रहे, कर्पूरी ठाकुर अमर रहे, लाला सिंह यादव अमर रहे। जय भीम, जय भारत।
निराश मत होइए, हताश मत होइए। बस आपसे गुजारिश है कि अगर आप अगर आप पढ़े लिखे हैं, अगर आपने बहुजन समाज के आदमी हैं, पढ़े लिखे हैं, बाबा साहेब के वजह से आपको जीवन में अगर बेहतरी हुई है तो समाज को पे बैक टू सोसाइटी कीजिए। और बस कुछ नहीं करना है, संवैधानिक तरीके से अपनी बात को लिखना, पढ़ना और बोलना है। जिस दिन बहुजन समाज के लोग जीभ चलाना सीख गए, मुंह खोलना सीख गए, बोलना सीख गए, उस दिन सत्ता, सम्मान आपके पास होगा। पत्रकारिता मेरी जारी रहेगी, अपनी प्रतिक्रिया जरूर दीजिएगा। Shambhu Kumar Singh, national Dastak, Vaishali.
National Dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो National Dastak को SUBSCRIBE करने के लिए रेड कलर के SUBSCRIBE बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। National Dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।